हाँ भाई स्टूडेंट्स क्या हाल चाल है? तो पांचवा चैप्टर रहेगा अपना, पांचवा पार्ट रहेगा Animal Kingdom, फिफ्थ है ये। चार इससे पहले अपन ने देख लिए हैं। मोस्ट ऑफ द कंसेप्ट आपको पोरीफेरा से लेकर मेमेलिया तक सारे हमने समझा दिए हैं। अब ये जो फिफ्थ पार्ट है इसमें कुछ डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस अपन लेकर आए हैं। आप ये मानकर चलें इतने जो कंसेप्ट आपको Animal Kingdom के दौरान हमने बताए हैं, इससे बाहर NEET में क्वेश्चन नहीं जाएगा भैया, ठीक है। और इसके बाद जो Yatindra Sir अपनी नेक्स्ट सीरीज होगी उसमें अपन जो है बच्चों के लिए स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन एनिमल जो चैप्टर नंबर सेवन है इलेवंथ की एनसीईआरटी का एनिमल हिस्टोलॉजी जिसमें टिश्यूज की बात करेंगे वो सीरीज लेकर आते हैं।
हम्म। जी जी।
तो मैं Sunil Soran, zoology faculty CLC Sikar, और मेरे साथ हैं Yatindra Sir, ये भी जूलॉजी फैकल्टी CLC Sikar. चालू करें?
अब तो जानते हैं बच्चे।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, तो चालू करते हैं।
<laughs> ji.
पहला question, Which of the following is not a common characteristic of Hemidactylus, wall lizard की बात हो रही है, एंड सैलामेंडर लिम्बलेस एम्फीबिया की बात हो रही है। तो पहले तो
सैलामेंडर लिम्स टेल वाला, टेल वाला,
बिल्कुल हाँ sorry, tailed amphibia,
tail amphibian,
tailed amphibia,
एक रेप्टाइल है और एक एम्फीबियन है,
ठीक है, और वो हो जाती है वॉल लिजार्ड।
वो लिजार्ड
निम्न में से कौन सा लक्षण हेमिडैक्टाइलस सैलामेंडर के समान लक्षण नहीं है अपने को?
दोनों में कॉमन नहीं है ना।
बिल्कुल बिल्कुल, इज नॉट ए कॉमन.
हम्म।
तो पोस्ट एनल टेल की अगर बात करें तो दोनों में ही पाई जाती है पोस्ट एनल टेल तो,
तो एम्ब्रियोनिक कंडीशन वाली है ना, कॉमन है, कॉर्डेट है दोनों जी।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल दोनों में ही बिल्कुल। पेंटाडेक्टाइलस हाइंड लिम्ब की अगर बात करें बिल्कुल पाई जाती हैं।
हाइंड लिम्ब में पांच उंगलियां डिजिट होती हैं,
टिम्पेनिक मेम्ब्रेन की अगर बात करें तो एक्सटर्नल ईयर की फॉर्म में रिप्रेजेंटेशन हो जाता है।
एक्सटर्नल ईयर की फॉर्म में रिप्रेजेंट करती है,
और मेटानेफ्रिक किडनी की अगर बात करें तो ये वो कॉमन फीचर हो जाएगा जो दोनों, ये वो कॉमन फीचर है जो दोनों में नहीं पाया जाएगा, या अपन इसको ये कह दें ये कॉमन फीचर नहीं है जो दोनों में पाया जाता है।
तो मतलब ये दोनों में कॉमन नहीं है। जी जी जी, मतलब जी,
तो आंसर कौन सा चला जाएगा? ऑप्शन नंबर फोर चला जाएगा।
क्योंकि सैलामेंड्रा में मीजोनेफ्रिक है और ये रेप्टाइल आ गया तो यहाँ से मेटानेफ्रिक हो गई,
बिल्कुल, तो रेप्टाइल, एविच और मैमल्स में मेटानेफ्रिक पाई जाएगी और फिश और एम्फीबिया में मीजोनेफ्रिक।
और फिश और एम्फीबियन में meso.
तो नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा जी sir
Which of the following statement is incorrect regarding to frog, है ना। फ्रॉग जो एक एम्फीबिया है, इसके रेस्पेक्ट में जो है इनकरेक्ट स्टेटमेंट जो है वो पूछा गया है। तो एक्सोस्केलेटन इसके अंदर एब्सेंट होता है और स्किन जो है वो मॉइस्ट बनी रहती है, सही है।
जी, ठीक है,
Adult respire by four methods, adult की बात की जा रही है तो अडल्ट सुनील जी तीन मेथड से है, उसमें ब्रैंकियल मतलब गिल्स वाला नहीं है, है ना।
हम्म, बिल्कुल
तो अगर ये वाला गिल्स है, ब्रैंकियल मतलब गिल्स से रेस्पिरेशन, तो इसको छोड़ दे तो क्यूटेनियस जी जी, और बकोफेरेंगियल होता है और पल्मोनरी मतलब लंग्स वाला।
गिल्स के द्वारा हो गया, स्किन के द्वारा बिल्कुल, लंग्स के वाला।
क्यूटेनियस तो इनमें हर वक्त होता है, जिसके बिना ये रह ही नहीं सकते जी।
हाइबरनेशन कंडीशन के दौरान भी जब ये इनएक्टिव स्टेज के दौरान चले जाते हैं तब भी इनमें रेस्पिरेशन स्किन के द्वारा देखा जाता है जी।
और ये केवल इसकी लार्वल टैडपोल लार्वल स्टेज में ही होता है ना, तो इसलिए ये वाला जो स्टेटमेंट है वो क्या हो गया, इनकरेक्ट हो गया।
ठीक बात है, इनकरेक्ट हो गया।
Lateral line sense organ is absent in larva, तो लार्वा के अंदर प्रेजेंट होता है, तो ये वाला स्टेटमेंट भी इसके लिए रॉन्ग हो गया।
प्रेजेंट होंगे। जी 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 बिल्कुल।
तो जी टू और थ्री दोनों फोर हो गया
तो इनकरेक्ट पूछा है, इनकरेक्ट टू और थ्री दोनों हो गए, तो ऑप्शन नंबर फोर चला जाएगा। इसमें एक लेटरल लाइन सिस्टम बताया गया है। ये जो एक्वेटिक वर्टिब्रेट्स होते हैं, इन एक्वेटिक वर्टिब्रेट्स में एक लेटरल लाइन सिस्टम प्रेजेंट होगा, बॉडी के लेटरली ये प्रेजेंट होगा, और ये जो है प्रेशर चेंज या बाहर का कोई भी मूवमेंट अगर इनकी बॉडी में हो रहा है तो उसको डिटेक्शन करने के लिए ये लेटरल लाइन सिस्टम की प्रेजेंस देखी जाती है।
जी। और फिश में और एम्फीबियन में टैडपोल स्टेज में ये है ना
हाँ, फिशेज और एम्फीबिया में बिल्कुल सही कहा आपने, टेडपोल स्टेज में पाया जाता है। चले आगे जी, नेक्स्ट क्वेश्चन थ्री रहेगा।
जी,
Ammonotelic mode of excretion is not present, ठीक है, कहा नहीं है, in which of the following organism. Adult tailed amphibia की अगर बात करें तो अमोनोटेलिक पाया जाता है बिल्कुल, क्योंकि एक्वेटिक मोड को ये दर्शाते हैं,
इनमें होता है। हाँ, मतलब एक तो टैडपोल लार्वल स्टेज और टेल्ड एम्फीबिया, ये दोनों मोनोटेलिक होते हैं,
ये दोनों अमोनोटेलिक हो जाएंगे। कार्टिलेजिनियस यूरियोटेलिक कहलाते हैं बिल्कुल, तो ये तो क्या हो गया, गलत हो गया।
ये यूरियोटेलिक होते हैं,
Larval stage of tailed as well as tailless amphibia, बिल्कुल ठीक बात है, ये भी करेक्ट हो जाएगा।
सही है।
तो अपने से पूछा है not present ammonotelic mode of, किसमें नहीं पाया जाएगा, तो किसमें नहीं मिल रहा है भैया, ऑप्शन नंबर आंसर नंबर टू इसका चला जाएगा।
आ, तो ये सेकंड हो जाएगा।
ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। जी Yatindra sir
The three basic chordate feature, इसकी बात अपन ने स्टार्टिंग में भी की थी। डोर्सल जो नोटोकॉर्ड है और नर्व कॉर्ड है और इसके अलावा गिल स्लिट्स, ये फंडामेंटल तीन जो है करेक्टरिस्टिक्स इसमें हैं।
बी, ठीक है, गिल स्लिट, फेरेंजियल गिल स्लिट, हम्म हम्म
तो डोर्सल नर्व कॉर्ड होलो होलो नहीं है नोटोकॉर्ड, है ना।
बिल्कुल बिल्कुल ठीक है,
आ, इसके बाद ventral nerve cord, solid notochord, ventral नहीं है ये डोर्सल होती है।
वेंट्रल नहीं है,
Dorsal nerve cord, ventral notochord and pharynx, ये यहाँ पर वेंट्रल कर दिया।
ये फिर से वेंट्रल आ गया
Tubular dorsal tubular nerve cord, solid dorsal notochord and pharyngeal gill slit, ये परफेक्ट है।
बिल्कुल। ये फंडामेंटल फीचर हैं जिनका डिस्कशन अपने पहले की जो लेक्चर्स हैं उनमें भी किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा question number five, in urochordate the notochord is, तो <clears throat> यूरोकॉर्डेट के बाद सिफेलोकॉर्डेट और उसके बाद में वर्टिब्रेट्स आते हैं। तो यूरोकॉर्डेट में तो जो लार्वल स्टेज है उस दौरान ये पाया जाएगा और अडल्ट में ये रिप्लेस नहीं होगा, हाँ खत्म हो जाती है, डिस्ट्रॉय हो जाती है।
अडल्ट में नहीं है, होता ही नहीं, खत्म ही हो जाता है जी।
तो रिप्लेस्ड बाय वर्टिकल कॉलम गलत बात।
हम्म
Found only in larval tail and persist in adult, persist बोल दिया, ये गलत हो गया।
नहीं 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 जी,
Found only in larval tail and lost in the adult, बिल्कुल सही बात है।
ये परफेक्ट, ये परफेक्ट
Found in larva from head up to tail and lost in the adult, तो ये बात भी क्या हो जाएगी यहाँ पर, रॉन्ग हो जाएगी।
नहीं, ये केवल टेल में होता है, हेड में होता ही नहीं है।
हाँ हेड में होता ही नहीं है
हाँ, इस तरीके से जैसे ये ट्रंक वाला पार्ट और ये टेल वाली पार्ट, तो नोटोकॉर्ड केवल यहाँ है, यहाँ पर नर्व कॉर्ड हाँ, इसलिए रॉन्ग हो गए।
बिल्कुल। तो यहाँ पर ये हेड आ गया, इसकी वजह से ये रॉन्ग हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स रहेगा। जी सर,
पेट्रोमाइजोन जो है एक्टोपेरासाइट है ये, और ये जो है मैरीन फिश और जो टर्टल्स है उनकी बॉडी के ऊपर चिपक करके, जी जी, उनकी बॉडी से जुड़ करके, और जैसे ये पेट्रोमाइजोन है इसकी बॉडी से चिपकी और ये ब्लड सक करती रहती है।
हाँ एक्टोपैरासाइट है बिल्कुल, ये साइक्लोस्टोमेट्स हैं। जी जी, ब्लड सक करती रहती है।
और
और ये क्या कहलाते हैं बच्चों, एक्टोपैरासाइट कहलाते हैं। किसके ऊपर, मैराइन फिशेज और टर्टल्स के ऊपर।
जी
तो आंसर चला जाएगा option number four. Next question रहेगा seven, Teeth of frog are, frog में टीथ कैसे होते हैं? तो एक्रोडोंट की अगर बात करें तो एक्रोडोंट का मतलब हो गया ये धसे हुए नहीं होते हैं, केवल किनारों पर लगे हुए कहलाते हैं। और ये, ये जो फ्रॉग की बात कर रहे हैं, इस फ्रॉग में अब यहाँ पर सॉकेट की आवश्यकता क्यों नहीं है?
बिल्कुल इस तरीके से।
क्योंकि ये कार्निवोर्स एनिमल होते हैं और इनके टीथ केवल प्रे को होल्ड करने के लिए होते हैं, ना कि भोजन को चबाने के लिए।
जी।
तो च्युइंग ऑफ फूड नहीं होता है, इसलिए किसी सॉकेट की आवश्यकता नहीं है। केवल जो लार्ज प्रे होते हैं उनको क्या करते हैं, ये माउथ बक्कल कैविटी में होल्ड करने में ही काम आते हैं, इसलिए ये टीथ कैसे कहलाते हैं, एक्रोडोंट। तो नो डाउट एक्रोडोंट पाया जाता है और सिमिलर टाइप ऑफ टीथ होते हैं, इसलिए होमोडोंट ये कहलाते हैं।
हम्म।
तो आंसर अपना फर्स्ट ही चला जाएगा। फिर भी और देख लेते हैं, थीकोडोंट, हेट्रोडोंट हो गए, सॉकेट में धसे हुए नहीं होते हैं तो ये बात गलत हो गई, और डिफरेंट टाइप के भी नहीं होते, ये भी गलत हो गई।
हम्म। नहीं। हम्म।
एक्रोडोंट और डाइफायोडोंट, डाइफायोडोंट का मतलब हो गया जीवन, जीवन में दो बार आना, टू सेट ऑफ टीथ पाए जाते हैं, मिल्क टीथ पाए जाते हैं जिन्हें रिप्लेस नहीं है।
दो बार आना, ऐसा इनमें फीचर नहीं है।
एक यहाँ पर प्लूरोडोंट और दिया है, प्लूरोडोंट वो टीथ होते हैं जो मैंडिबल जो होता है, जो लोअर जो होता है, उसके लेटरल साइड में ये लगे हुए रहते हैं, ठीक है, और ये क्या कहलाते हैं, प्लूरोडोंट डेंटिशन कहलाता है।
हम्म। और सुनील जी फ्रॉग में जो टीथ हैं वो इसके जो अपर जो में ही प्रेजेंट होते हैं
हाँ, लोअर जो में टीथ नहीं पाए जाएंगे, केवल अपर जो में ही प्रेजेंट होते हैं, टोड में एब्सेंट हो जाएंगे।
और टोड में एब्सेंट होते हैं।
तो ये दोनों बातें Yatindra जी ने बहुत ही शानदार बताई हैं। टोड में तो टीथ एब्सेंट कर देना, और फ्रॉग की अगर बात करें तो केवल अपर जॉ में, में ही पाए जाते हैं, अपर जॉ मैक्सिला कहलाता है, और मैंडिबल में कोई भी टीथ नहीं होता है।
जी। मैमल के अलावा जो भी वर्टिब्रेट है उनके अंदर ज्यादातर जो दांत है वो होमोडोंटी है ना,
हाँ, और मैमल का करेक्टरिस्टिक फीचर है थेकोडोंट और हेटेरोडोंट, डिफरेंट टाइप।
और हेटेरो, और उसमें भी अपने लास्ट टाइम बताया था वो आपका एक्वेटिक मैमल में कुछ जो उनमें होमो हो सकता है, डॉल्फिन के रेस्पेक्ट में बात करें।
हाँ बिल्कुल, उनमें होमो हो सकता है, एक्वेटिक बिल्कुल ऑर्डर क्रिटेशिया की अपन ने जहां पर बात की थी।
जी जी।
जी नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा एट। जी सर,
फिश के रेस्पेक्ट में क्लैस्पर ऑर्गन के लिए पूछा मेल में, मेल में क्लैस्पर ऑर्गन है तो ये कॉन्ड्रिक्थीज का फीचर है।
कॉन्ट्रिक्टीज का है,
ऑस्टिक्थीज बोनी फिश में क्लैस्पर ऑर्गन नहीं होता है। और ये जो इनका पेल्विक फिन है, उस पेल्विक फिन जो है वही उसी उसी के टिप पर ये क्लैस्पर ऑर्गन होते हैं जो फीमेल की बॉडी में स्पर्म इंजेक्ट करने में हेल्प करते हैं।
मॉडिफिकेशन है वहीं पर ही, बिल्कुल बिल्कुल इंटरनल फर्टिलाइजेशन की जा, जी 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 बिल्कुल बिल्कुल।
जी, इसीलिए इनमें इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है।
तो इसमें अपने को कॉन्ट्रिक्टीज देखना है, कॉन्ट्रिक्टीज देखें आप कौन सी है, लेबियो, क्लेरियस, कैटला, ये तीनों तो ओस्टिक्टीज हो जाती हैं, स्कोलिडियन अपना आंसर चला जाएगा। जी चले आगे, क्वेश्चन नंबर नाइन रहेगा बच्चों, presence of dicondylic skull, glandular skin.
हम्म।
Dicondylic की बात कर रहा है, इसका मतलब एम्फीबिया और मैमल्स की बात कर रहा है, ग्लैंडुलर स्किन की बात कर रहा है, eyes with vestigial nictitating membrane, लेकिन एम्फीबिया में तो निक्टिटे फंक्शनल निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन होती है, केवल मैमल की बात हो रही है।
जी, उनमें फंक्शनल है, इसका मतलब मैमल की बात हो रही है।
तो इस बात से क्लियर हो जाता है कि अपन को मैमल की ओर अप्रोच करना है, And ureotelism are the feature of, तो मैमल कौन सा है इनमें? मैक्रोपस, अपना आंसर चला जाएगा। सेलामेंडर हो गया, एलाइटिस हो गया, नेक्टुरस हो गया, ये सारे के सारे कैसे हैं भैया? ये एम्फीबिया कहलाते हैं। ये जो नेक्टुरस है ये, हाँ, ये एक्वेटिक फॉर्म ऑफ सेलामेंडर ही है, सेलामेंडर की ही कुछ एक्वेटिक जीनस से संबंधित है।
मड पपी है ना, और इसमें ना एक्सटर्नल गिल्स होते हैं अडल्ट स्टेज में भी।
बिल्कुल बिल्कुल
बोलते हैं जनरली क्या ना एम्फीबियन में गिल्स लार्वल स्टेज में होते हैं, लेकिन ये एक ऐसा अडल्ट है जिसमें अडल्ट स्टेज में भी लार्वा एक्सटर्नली प्रेजेंट होते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल सही कहा आपने।
गिल्स, गिल्स
तो, तो ये अपना क्वेश्चन नंबर नाइन हो गया। क्वेश्चन नंबर टेन जी।
जी। Which combination of feature correctly describe Chondrichthyes के रेस्पेक्ट में? तो मैरीन हैबिटेट होता है, होमोसर्कल टेल नहीं होती है, हेटेरोसर्कल होती है, बॉडी कवर्ड बाय साइक्लोइड नहीं, प्लेकोइड होते हैं, हेटेरोसर्कल टेल होती है, टर्मिनल माउथ नहीं होता है, वेंट्रल माउथ होता है।
हम्म, नहीं होती है, हेट, हेट्रो पाई जाती है, प्लेकोइड स्केल्स होते हैं, ये गलत हो गया। वेंट्रल कहलाता है, ठीक है
तो marine habitat, ventral mouth, body covered by placoid scales, perfect, सीधा सा सिंपल सा।
बिल्कुल। और इसका डायग्राम पहले हमने इस फिश का डायग्राम बनाकर आपको बताया भी है, और बच्चों को सिंपली रिप्रेजेंट दोबारा एक बार कर देते हैं। तो वेंट्रल तो यतीन्द्र जी माउथ हो गया, और हेटेरोसर्कल टाइप की एक लोब बड़ी और एक लोब छोटी हेटेरोसर्कल टाइप की टे, टेल हो जाती है।
हाँ जी, एक लोग छोटी हो गई,
और साथ ही एक फीचर ये भी बताया था, non operculated gill slit की प्रेजेंस।
gill slits five to seven pair के बीच में कह सकते
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो आंसर अपना कौन सा चला गया?
हैं, फोर।
फोर्थ चला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा question number eleven, electric organ in torpedo. ये बात भी अपने पहले हुई थी, ये मॉडिफिकेशन ऑफ मसल्स ही कहलाते हैं जो गिल्स रीजन के पास प्रेजेंट होते हैं, ठीक है।
जी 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 जी,
तो ये डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन के द्वारा ये इलेक्ट्रिक ऑर्गन यहाँ पर बताए गए हैं, और अप्रोक्सीमेटली 100 वोल्ट के लगभग जो है ये करंट प्रोड्यूस करते हैं, और जो किसमें काम आता है, ऑफेंस में भी, डिफेंस में भी, दोनों प्रकार का ये फंक्शन दर्शाता है।
ये वाला, ये वाला ऑफेंस
तो मॉडिफिकेशन ऑफ मसल ये कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेल्व।
क्लैस्पर्स आर प्रेजेंट, वही बात है अभी जो आया था।
हम्म जी
पेल्विक फिन जो है मेल के अंदर, फीमेल तो हटा दो, और मेल्स कॉलिडो नियर पेल्विक फिन, और यहाँ पर एनल गलत हो गया तो पेल्विक चला जाए।
बिल्कुल बिल्कुल, ये दोनों तो वैसे ही गलत हो गए, तो आंसर चला जाएगा पेल्विक फिन। इजी क्वेश्चन था। The respiratory organ used by the snake when they are completely submerged in the water, water में सबमर्ज्ड रहेंगे तो रेप्टाइल्स, इसकी अगर बात करें स्नेक की, रेप्टाइल्स की, तो इनमें तो रेस्पिरेशन के लिए लंग्स पाए जाते हैं, पल्मोनरी, पल्मोनरी रेस्पिरेशन पाया जाता है।
लंग्स होते हैं, लंग्स होते हैं,
तो ये एक्वेटिक कंडीशन में भी किसके द्वारा, लंग्स के द्वारा ही रेस्पायर करेंगे। और ऐसा ऑप्शन देख लें आप कौन सा है, ऑप्शन नंबर थ्री चला जाएगा, ठीक है।
सरफेस पे आकर के ये ब्रीदिंग कर लेते हैं।
और होल्ड कर लेते हैं ब्रीथिंग को अंडर दी वाटर,
जी जी जी, और जो एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल है इनमें स्पेसिफिक स्ट्रक्चर होती है इनकी, जिससे वो क्लोज कर लेते हैं उसको। तो जब पानी की सर मतलब काफी डाउन चले जाते हैं तब वो क्लोज रहता है, तो पानी अंदर नहीं जाता है, और जो एयर पहले से अंदर वो यूज होती रहती है।
क्लोज कर लेते हैं उसको, बिल्कुल अंदर नहीं जाता है, बिल्कुल। तो ब्रीथ के लिए इनको सरफेस पर आना ही होगा और उसके बाद ये डीप इनटू दी वाटर जा सकते हैं।
जी जी, और ऐसे ही वो एक्वेटिक मैमल भी ऐसा ही करते हैं, वो भी लंग्स यूज करते हैं और सरफेस पे आके स्पीड से वाटर को मतलब एयर को बाहर पुश करते हैं।
चले, हाँ, एक्वेटिक मैमल भी बिल्कुल ऐसा ही करते हैं, बिल्कुल सही कहा आपने। हाँ, इनके हेड पर जो है वो डोर्सल पिट के रूप में पाया जाता है, जिसके द्वारा ये एयर को एक्सपेल आउट, एक्सपायर करते हैं।
जी।
जी नेक्स्ट फोर्टीन रहेगा। जी sir.
Protostomes animal first of all ब्लास्टोपोर फॉर्म, तो ये काफी बार डिस्कस किया अपन ने, पहले माउथ और बाद में इनमें एनस बनता है, ब्लास्टोपोर वाला जो पार्ट।
बिल्कुल बिल्कुल, ये वाला रीजन इस क्या कहलाता है?
जी, ब्लास्टोपोर
ब्लास्टोपोर कहलाता है। अगर ब्लास्टोपोर माउथ बनाता है तो तो प्रोटोस्टोम है, और ब्लास्टोपोर एनस बनाता है तो ये ड्यूटेरोस्टोम कहलाते हैं। ड्यूटेरोस्टोम में माउथ किसी और पोर के द्वारा फॉर्म्ड होता है, ठीक है। तो आंसर कौन सा हो जाएगा? ब्लास्टोपोर, माउथ चला जाएगा, ठीक है।
माउथ थर्ड, थर्ड
नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा 15, nerve cell were first seen in evolutionary trend of. तो सबसे सिंपलेस्ट टाइप के नर्व सिस्टम की अगर बात करूं Yatindra Sir, तो हाँ नर्व नेट की फॉर्म में जो है वो सिलेंट्रेट्स में पाया जाता है, जैसा हाइड्रा में अपन ने देखा भी था।
नर्व नेट है ना, हाइड्रा में दिया है।
तो आंसर कौन सा चला जाएगा? सिलेंट्रेट देखना है, ये हाइड्रा हो गया, ठीक है। इसमें साइकॉन है तो ये स्पंज हो गया। ओलियंथस, ओलियंथस के लिए आपको याद रखना है, इसको जो है पूर्वज भी माना जाता है स्पंजीज का, तो ये सबसे प्रिमिटिव टाइप की स्पंज है ओलियंथस।
अच्छा,
और कैलिना ये भी कैसी है भाई? चेलाइना ये भी स्पंज ही कहलाती है।
पोरीफेरा का ही मेंबर है।
बिल्कुल बिल्कुल, इसको मरमेड्स ग्लव्स के नाम से भी जाना जाता है Yatindra Sir,
हम्म हम्म
मरमेड्स ग्लव्स,
या डेड मैन फिंगर है ना, मरे हुए आदमी हो।
बिल्कुल सही कहा आपने। या इसको डेड मैन फिंगर के नाम से भी जाना जाता है, डेड मैन्स फिंगर, ठीक है। और ये मोस्ट प्रिमिटिव टाइप की, most primitive, most primitive sponge.
हम्म जी,
चलें आगे, तो आंसर चला गया हाइड्रा। जी सर,
तो फर्स्ट फर्स्ट फाइलम जो पोरीफेरा उसमें नर्व नर्व एब्सेंट थी।
सिस्टम, हाँ नर्व्स की बात नहीं करेंगे।
Which of the following is properly matched है ना, तो orthopod insect spider, spider insect नहीं है, अरेक्निड्स में आता
हम्म हम्म अरेक्निड्स में आता है ये, हाँ क्लास इसकी अरेक्निडा हो जाएगी, अरेक्निडा
है, और इसी में स्कॉर्पियन भी इंक्लूड है।
क्लास हो गई बच्चों इसकी अरेक्निडा। जी
मोलस्क का फिर फिर दिया मोलस्क का सिफेलोपोडा क्लास है, लेकिन यूनियो उसका मेंबर नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल, तो यूनियो को अगर रिलेट करना हो तो बाइवॉल्विया देना पड़ेगा यहाँ पर, तो सिफेलोपोडा की जगह क्या आना चाहिए बच्चों?
हम्म
बाइवॉल्विया। जी Yatindra Sir,
फिर प्लेटीहेलमिन्थीज ट्रिमेटोडा, अब ट्रिमेटोडा जो है वो आ, इस मतलब प्लेनेरिया ट्रिमेटोडा से रिलेटेड नहीं है, टर्बिलेरिया से रिलेटेड है।
ट्रीमेटोडा से रिलेटेड नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल सही कहा आपने।
तो ट्रिमेटोडा जो है मतलब टर्बिलेरिया ट्रिमेटोडा सेस्टोडा, तो इससे वो रिलेटेड आपका आ, जिसको अपन लिवर फ्लूक बोलते हैं,
सेस्टोडा, यहाँ पर टर्बिलेरिया हो जाता तो ठीक हो जाता, तो फिर आंसर बच गया अपना इकाइनोडर्मेटा क्लास।
टर्बिलेरिया एस्टेरोइडिया और स्टारफिश हो जाएगा, इस क्लास का मेंबर है ये स्टारफिश,
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, तो आंसर चला गया ऑप्शन नंबर 4, 617 रहेगा। Teeth are used for mastication of food in, ऐसा किसमें? मैमल्स में थीकोडोंट टाइप के, हाँ हेटेरोडोंट भी हो और थीकोडोंट टाइप के हो, जबड़ों में धसे हुए हो, वहां पर मैस्टिकेशन में काम में आता है।
जिसमें हेटेरोडोंट टीथ भी हो है ना जी।
पहले भी अपने डिस्कशन किया था। तो इनमें कौन हो जाएगा? डॉग जो है कैनिस फैमिलरिस, ये मैमल मैमेलिया क्लास से बिलोंग करता है, तो इसमें मैस्टिकेशन ऑफ फूड के लिए टीथ पाए जाते हैं।
हम्म
प्रिस्टिस की बात करें तो सॉफिश कहलाती है, बूफो हो गया, किलोन हो गया, तो किलोन रेप्टाइल्स में आ गया, तो फिशेज हो गया, एम्फीबिया हो गया, रेप्टाइल हो गया, इनमें जो है मैस्टिकेशन ऑफ फूड के लिए टीथ नहीं पाए जाते हैं।
रेप्टाइल,
तो आंसर नंबर फोर चला जाएगा अपना। नेक्स्ट क्वेश्चन जी सर।
करेक्ट अबाउट सिफिलोपोड, और सिफिलोपोड जो है वो मोलस्क के अंदर ही लास्ट क्लास है, इसमें ऑक्टोपस, सेपिया, लोलिगो वगैरह है ना जी, और इनमें हेड से एक्चुअल में जो आर्म्स है वो निकलती है, इसलिए इसको सिफेलोपोड बोला गया है।
हाँ हाँ, सी स्क्विड, सी स्क्विड भी आता है इसमें जी, ठीक है, सिफेलोपोड्स कहा जाता है
तो अगर देखें तो all have equal number of arms, सब में इक्वल नहीं होती है। जैसे नॉटिलस जो है लिविंग फॉसिल भी बोलते हैं, इसमें काफी सारी आर्म्स होती है, बहुत सारी होती है इस तरीके से।
जी जी बिल्कुल, हम्म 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 हम्म,
वो एक लिविंग फॉसिल है, काफी टाइम पहले इवोल्व हुआ था, और इसमें एक्सटर्नल सेल होता है जिसके अंदर एनिमल प्रेजेंट होता है, और काफी सारी आर्म्स जो है उसकी बॉडी से इस तरीके से हेड से निकली हुई होती है, तो सब में इक्वल नहीं है।
बिल्कुल, एक्सपेलर, ठीक है, एक्सटेंडेड, ठीक है, डिफरेंट टाइप की होती है,
और जी जी, और ऑल हैव इंटरनल सेल, सब में इंटरनल नहीं है, लोलिगो सेपिया में इंटरनल है, ऑक्टोपस में है ही नहीं, और नॉटिलस में एक्सटर्नल है, इसलिए ये वाला स्टेटमेंट भी रॉन्ग हो गया।
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल, ऑक्टोपस में है ही नहीं, एक्सटर्नल टाइप की पाई जाती है, ठीक है,
ऑल आर मेरीन, ये ठीक है, और सबका साइज भी इक्वल नहीं है, कुछ छोटे हैं और कुछ बड़े हैं।
कुछ बड़े हैं तो सभी मेराइन होते हैं, ये इसका करेक्ट आंसर चला जाएगा।
इसमें ये सेल वाला याद रख सकते हैं बच्चे कि सिफेलोपोड में किसमें एक्सटर्नल है, किसमें इंटरनल है और किसमें है ही नहीं, है ना।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल जी, सही कहा आपने। तो ये थोड़ा सा इंफॉर्मेटिव टाइप का रहेगा, ये जरूर आप याद रखें इसको। Next question number 19, find out the correct match of the connecting link. Connecting link की बात कर रहे हैं तो पीसीज और एम्फीबिया की अगर बात करें तो लेटिमेरिया हो जाएगा,
हम्म
एम्फीबिया और रेप्टाइल्स की बात करें तो सेमोरिया हो जाएगा, रेप्टाइल्स एंड बर्ड की बात करें तो आर्कियोप्टेरिक्स हो जाएगा, और रेप्टाइल्स और मैमल्स की बात करें तो ऑर्निथोरिंकस हो जाता है।
जी, तो आर्कियोप्टेरिक्स
तो तीन चार दो एक, तीन चार दो एक, ऑप्शन नंबर फोर चला जाएगा अपना, ठीक है।
जी, इवोल्यूशन वाले चैप्टर से भी रिलेट इसको कर सकते हैं।
हाँ, इवोल्यूशन वाले चैप्टर में भी ये सारी कनेक्टिव लिंक जो है वो बेसिस ऑफ इवोल्यूशन के रूप में देखेंगे अपन। जी सर,
इनकरेक्ट स्टेटमेंट देखना है। Water circulation in sponge help in respiration and excretion सही है।
ठीक बात है।
Bioluminescence is character of phylum Ctenophora, Porifera नहीं है, टीनोफोरा मतलब आ, किसी फाइलम का करेक्टर तभी होगा जब सब मेंबर शो करे।
Ctenophora, हाँ टीनोफोरा होना चाहिए यहाँ पर। जी जी सभी बिल्कुल,
ऐसे तो सिलेंट्रेट जो हैं उनमें आपका जेलीफिश करती है, लेकिन सब नहीं करती, इसलिए वो फाइलम का कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर नहीं है।
हम्म हम्म, सभी नहीं करते, ठीक ठीक बात है,
अब flatworm are mostly endoparasite of vertebrate animal, ये भी ठीक है, ज्यादातर ये एंडोपेरासाइट ही होते हैं, कुछ फ्री लिविंग हो सकते हैं, तो इसमें अपने को इनकरेक्ट पूछा जी जी जी, तो इसके अंदर अपने को इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा था, तो सेकंड हो जाएगा
बिल्कुल ठीक बात है, हाँ हाँ हाँ, क्योंकि यहाँ पर मोस्टली दे दिया तो दिक्कत की कोई बात ही नहीं है। तो incorrect statement option number two. Question number twenty one रहेगा, two type of circulatory system are found in the animals, match the statement related to these systems. ठीक है, ओपन दिया है, क्लोज दिया है।
जी,
अब अपने को ओपन और क्लोज जो है वो इनके लिए लिखना है। Cell and tissue are directly bathed in the blood, ये बात आती है किसके लिए, ओपन के लिए।
ओपन के लिए
तो फर्स्ट के लिए क्या चला जाएगा, ये स्मॉल वाला फर्स्ट चला जाएगा। Blood is circulated through a series of blood vessels of varying diameter, तो ऐसा किसमें देखा जाता है? क्लोज टाइप ऑफ सर्कुलेशन में देखा जाता है, ठीक है। अलग अलग डायमीटर की जो ब्लड वेसल्स हैं, जैसे मेजर आर्टरी फॉर्म फॉर्म भी कहलाती हैं, उसके बाद में आर्टेरियोल्स में डिवाइड होती हैं, उसके बाद में ये कैपिलरीज में डिवाइड होती हैं, उसके बाद वेन्यूल बनता है, वेन्यूल से फिर यूनाइट होकर वेन्यूल यूनाइट होकर वेंस बना देती हैं, ठीक है। तो ये चला जाएगा। फाइलम आर्थ्रोपोडा के लिए कौन सा चला जाएगा? ओपन टाइप चला जाएगा, तो इसके लिए फर्स्ट हो जाएगा।
ओपन ओपन
और कंपेरेटिवली लेस बीपी, तो open type of blood circulation में लेस बीपी होगा क्योंकि वहां पर सरफेस एरिया ज्यादा हो जाएगा जहां पर ब्लड प्रेजेंट होता है, लेकिन जहां ब्लड वेसल्स पाई जाएंगी वहां पर वो कोइंसाइड्स रहेगा, एक ब्लड वेसल के अंदर पाए जाने के कारण वहां पर ब्लड प्रेशर ज्यादा देखा जाता है।
open में
तो ये वाला भी किसके लिए हो जाएगा? फर्स्ट के लिए। तो फर्स्ट फर्स्ट फर्स्ट, इसका मतलब फर्स्ट के लिए कौन आगे? वन टू एंड फोर, वन यहाँ पर टू नहीं थ्री, वन थ्री एंड फोर, और सेकंड के लिए सेकंड आ जाएगा, तो ये अपना आंसर फर्स्ट ही चला जाएगा इसमें।
थ्री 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 हाँ जी।
जी ये तो सर वो क्या बना दिया आपने?
हाँ जैसे ये हार्ट है तो इससे कुछ डिस्टेंस तक ब्लड से ब्लड वेसल से ब्लड आया और फिर वो सेल जो है उसके बीच में फ्री हो गया, मूव करता हो और फिर धीरे धीरे वापस जो है ब्लड वेसल में एंट्री करके हार्ट की तरफ जा रहा है, तो बीपी जो है वो लो हो गया है यहाँ पर जी।
हाँ हाँ बिल्कुल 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 बीपी लो हो गया। तो बच्चों ये पूछना भी जरूरी है क्योंकि मैं मैं तो इधर ध्यान था मेरा, मैंने देखा वो क्या बना दिया Yatindra Sir ने। ठीक है, चलते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर 22। जी sir,
Endoskeleton is fully ossified, okay, and pneumatic bones, तो न्यूमेटिक दे दिया, इसका मतलब है बात हो रही है एविज की बात हो रही है, तो इसमें अपने को बर्ड्स देखना, तो ये तो रेप्टा मैमल है और फेलिस भी मैमल, मैमल कार्निवोरस है दोनों, है ना, एक डॉग और एक कैट है।
खो, खोखली बॉन्ड्स एविज की बात हो रही, ठीक है। मैमल हो गया, मैमल है, ठीक है, एक कैट है, बिल्कुल वल्चर जिसे कहा था, ये मैम, तो आंसर चला जाएगा।
नियोफ्रॉन जो बर्ड है जी जी, और ये मैमल हो गया, तो आंसर थर्ड हो गया।
एविज कौन सा है? ऑप्शन नंबर थ्री। जी नेक्स्ट क्वेश्चन है, हार्ट इन पिसेज कैसा कहलाता है भैया? टू चैम्बर्ड कहलाता है, एक एट्रिया होता है और एक वेंट्रिकल हो जाएगा।
वीनस, वीनस हार्ट ना,
वेनस हार्ट भी, भी कहा जाता है क्योंकि इससे जो ब्लड सर्कुलेट हो रहा है वो केवल और केवल डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ही सर्कुलेट होते हैं।
मतलब एंट्री कर रहा है वो भी डीऑक्सीजनेटेड और जो बाहर आ रहा है वो भी डीऑक्सीजनेटेड।
हाँ, इसको सिंगल ब्लड सर्कुलेशन के नाम से भी जाना जाता है। सिंगल ब्लड सर्कुलेशन, Yatindra जी थोड़ा सा बच्चों को बता दें कि ये ऑर्गन हो गया, ऑर्गन से एक बार डीऑक्सीजनेटेड ब्लड निकलता है, ठीक है।
हाँ बिल्कुल।
ये जो ब्लड है इसमें क्या है, CO2 रिच के कहला रहा है, ये डीऑक्सीजनेटेड है, ये किसके पास जाएगा?
हम्म।
हार्ट के पास में जाता है, ठीक है। तो हार्ट में जो ब्लड एंटर किया वो कैसा है? डीऑक्सीजनेटेड है। और हार्ट से जो ब्लड वापस निकलेगा अब वो भी कैसा कहलाएगा? CO2 रिच ही कहलाएगा, क्योंकि अभी किसी भी रेस्पिरेटरी ऑर्गन के पास में नहीं, नहीं पहुंचा है।
हम्म।
इसके बाद ये कहाँ जाएगा?
गिल्स के पास,
गिल्स में पहुंचता है। और गिल्स में यहाँ पर क्या होता है, इसका ऑक्सीजनेशन होता है।
हम्म।
ऑक्सीजनेशन के बाद में सीधा कहाँ लौट जाता है? ऑर्गन के पास में।
ऑर्गन के पास।
इसका मतलब ये तो O2 रिच कहला रहा है और ये CO2 रिच है। हार्ट में आने वाला ब्लड भी CO2 रिच है, जाने वाला ब्लड भी CO2 रिच है, और इस कंप्लीट पाथवे के दौरान ये हार्ट में से केवल एक ही बार गुजर रहा है, इसलिए इसको सिंगल ब्लड सर्कुलेशन के नाम से भी जाना जाता है और ऐसे हार्ट को वेनस हार्ट के नाम से भी जाना जाता है।
हम्म।
तो आंसर कौन सा चला जाएगा? टू चेम्बर्ड हो जाएगा, वन ऑरिकल और one ventricle, option number first चला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जी सर।
Crocodile, penguin are similar to whale and dog fish. Crocodile और पेंगुइन मतलब एक रेप्टाइल है और एक बर्ड है, एक मैमल है और एक फिश, मतलब ये कॉर्डेट हैं और वर्टिब्रेट है, इनमें कॉमन पूछा है, है ना।
हम्म बर्ड है, कॉर्डेट्स हैं, हम्म ठीक है,
तो solid single standard central nervous system solid नहीं होता है, होलो होता है।
होलो कहलाता है।
आ, ले एग, जो यहाँ पर वेल है ये विविपेरस है, तो ये भी कॉमन नहीं है, है ना।
ये वीवीपेरी शो करेगा, सही कहा आपने।
बोनी स्केलेटन की बात हुई है तो डॉग फिश तो कार्टिलेजिनस फिश है ना, तो ये भी गड़बड़ हो गया।
ये कार्टिलेजिनियस हो गई तो ये इस बोनी की वजह से गड़बड़ हो गया।
और gill slit at some stage, embryonic stage में,
बिल्कुल बिल्कुल, ये कॉर्डेट का ही फीचर कहलाता है, ठीक है। तो
डॉग फिश में एडल्ट स्टेज में भी है, बाकी सब में एम्ब्रियोनिक स्टेज में गिल स्लिट्स
एम्ब्रियोनिक स्टेज के दौरान क्या देखे जाएंगे, गिल स्लिट्स देखे जाते हैं। इसका मतलब किसी न किसी लाइफ स्टेज के दौरान गिल स्लिट की प्रेजेंस पाई जाती है और ये एक कॉर्डेट का फीचर भी बनाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25 रहेगा, which of the following structure is present only in male cockroach की बात कर रहे हैं, एनल सर्काई की बात करें तो ये तो दोनों में ही पाई जाती है, सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म में काम में भी नहीं आता है, लेकिन एनल स्टाइल वो स्ट्रक्चर है जो सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म में काम में आती है।
दोनों में होता है, केवल मेल में होता है,
हाँ बिल्कुल, केवल मेल में। A pair of short thread like anal style पाई जाती है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है, थ्रेड जैसी ही होती है, छोटी होती है।
बाकी सब में है ना, दोनों में मतलब।
और आर्थ्रोइडियल मेम्ब्रेन मेल फीमेल दोनों में है, काइटिनियस एक्सोस्केलेटन दोनों में ही पाया जा रहा है, ठीक है। तो आंसर कौन सा चला जाएगा, सेकंड चला जाएगा। इसमें ये चीज याद रखना कि ये तो कैसी कहलाती है, सेगमेंटेड कहलाती है, ठीक है।
हम्म, एनल सर्कस
हाँ, और ये जो है ये कैसी कहलाती है, अनसेगमेंटेड स्ट्रक्चर बन जाती है।
अनसेगमेंट।
नेक्स्ट 26, जी सर
कॉकरोच के अंदर डेवलपमेंट की बात हुई है, इनवर्टिब्रेट के अंदर मतलब जो इंसेक्ट्स हैं इनमें सुनील जी अलग अलग टाइप का डेवलपमेंट होता है।
बिल्कुल ठीक है,
जैसे ए मेटाबोलस कुछ तो ऐसे होते हैं जिसमें डायरेक्ट डेवलपमेंट होता है, जैसे सिल्वर फिश है तो वो ए मेटाबोलस है, उसमें एक से सीधा यंग और अडल्ट स्टेज में बदल जाता है, लार्वा होता ही नहीं है।
ठीक है, हम्म हम्म बिल्कुल, लेपिस्मा की बात हो रही है जी।
फिर जी, फिर एक पैरोमेटाबोलस होता है जिसमें ग्रेजुअल मेटामॉर्फोसिस होता है।
हम्म अनेक लार्वल स्टेजेज के थ्रू जी, हाँ
जी जी जी, धीरे धीरे, जिसमें एक होता है और उससे निम्फ बनते हैं, अलग अलग निम्फ बनते हैं और फिर उससे अडल्ट इमेगो जो वो बनता है।
ठीक है, सही कहा जी जी जी
तो ये जो कॉकरोच है उसके अंदर ये एक इंसेक्ट, उसमें इसी टाइप का मेटामॉर्फोसिस होता है जिसमें एग, निम्फ और अडल्ट स्टेज होती है, उसको पैरोमेटाबोलस बोला गया है।
ठीक है, बिल्कुल। हम्म, तो डेवलपमेंटल स्टेजेज के दौरान जो है वो क्या देखे जाते हैं, मैनी लार्वल स्टेजेज देखी जाती हैं। इस प्रकार के डेवलपमेंट की अगर बात करें तो क्या बोलेंगे, second paurometabolous type of development चला जाएगा, जिसमें अनेक निम्फियल स्टेज अपने को देखने को मिलती हैं।
जी,
जी क्वेश्चन नंबर 27 रहेगा बच्चों, duck billed platypus is connective link between, तो ये किसके बीच हो जाएगा, रेप्टाइल एंड मैमल्स के बीच में डक बिल्ड प्लेटिपस हो जाता है, एगलिंग मैमल्स कहलाता है, ठीक है।
रेप्टाइल और मैमल, क्योंकि ये एग लेइंग मैमल है ये,
और इसको प्रोटोथीरिया के अंडर जो है वो पोजीशन दी जाती है।
क्योंकि इसमें एक तो क्लिडोइक एग है और ये फीचर रेप्टाइल का है और इसके अंदर क्लोइका है जो रेप्टिलियन फीचर है।
जी बिल्कुल ठीक बात है। हम्म हम्म क्लोइका है, रेप्टिलियन है,
इसके अलावा इस पे बॉडी हेयर, और मेमोरी ग्लैंड ये मैमल का फीचर, तो कनेक्टिंग लिंक इसलिए बोल दिया।
ये बिल्कुल बिल्कुल। तो कनेक्टिंग लिंक का मतलब है कुछ फीचर अपने अपने से जो पुराने वाला फाइला है वो जो जो भी क्लास है उससे रिप्रेजेंट करे, और कुछ फीचर जो एडवांस क्लास रहेगी उससे ये रिलेट करे, तो ये क्या कहलाते हैं? कनेक्टिव लिंक कहलाते हैं। जी क्वेश्चन नंबर 28 रहेगा।
Totally wrong about occurrence of notochord while other three are correct है ना। एक मतलब नोटोकॉर्ड के रेस्पेक्ट में तीन सही है और एक गलत है, तो अपने को उस एक गलत को यहाँ पर जो है देखना है, है ना, ठीक है।
हम्म, हम्म, एक गलत है, ठीक है। हम्म, हम्म, ठीक है,
It is present only in larval tail in ascidian, ये सही है क्योंकि एडल्ट में डिसअपियर हो जाता है।
बिल्कुल। ये यूरोकॉर्डेट है, एसिडियन जी,
It is replaced by vertebral column in adult frog, ये भी सही है, तभी ये वर्टिब्रेट है।
ठीक है, बिल्कुल ठीक बात है।
It is present throughout life in human, नहीं,
नहीं, रिप्लेस्ड हो जाएगा वर्टिब्रल कॉलम के द्वारा।
वर्टिब्रल कॉलम से। और it is present throughout the life in amphioxus cephalochordate.
Cephalochordate है एम्फियोक्सस, जिसे अपन ने जो है लेंसलेट भी कहा था, ब्रेकियोस्टॉप भी कहा था। तो आंसर बिल्कुल सही कहा आपने।
लार्वा में भी और एडल्ट में भी।
तो करेक्ट कौन हो गए? वन हो गया, टू हो गया, फोर हो गया, लेकिन पूछा क्या है? टोटली रॉन्ग पूछा है, तो आंसर ऑप्शन ये ओड, ओड वन हो गया, ऑप्शन नंबर थ्री चला जाएगा।
ओड हो गए, ओड हो गया ना।
जी बच्चों question number twenty nine, water vascular system in starfish help in, तो ये बात पहले के लेक्चर में भी हमने डिस्कस कर दी थी, तो ये लोकोमोशन में भी हेल्प करेगा, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ फूड में भी हेल्प करेगा, रेस्पिरेशन में भी हेल्प करता है, सारे ही फंक्शन ये दर्शाता है, ठीक है।
जी जी।
तो all of these fourth option जो है वो अपना करेक्ट आंसर चला जाएगा। पहले इसके बारे में काफी डिस्कशन हुआ हुआ है। जी Yatindra sir next question
starfish का कोई फीचर नहीं है वो पूछ रहा है ना, और स्टारफिश इकाइनोडर्मेट्स है, ये आपको याद रखना है।
नहीं है, हम्म ठीक, ठीक है, हम्म बिल्कुल होते हैं
ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं और सिलोमेट भी होते हैं। माउथ वेंट्रल साइड होता है और एनस डोर्सल साइड होता है, ये भी सही है,
जी हाँ। वेंट्रल साइड को अपन ने ओरल साइड भी कहा था, बिल्कुल ठीक है बात है,
ओरल साइड। और डेवलपमेंट जो है वो इनडायरेक्ट होता होता है वास्तव में इनडायरेक्टली डेवलपमेंट है।
ठीक, बिल्कुल लार्वल स्टेज पाई जाती है।
और एक्सक्रीटरी सिस्टम एब्सेंट होता है,
इकाइनोडर्मेट में एक्सक्रीटरी सिस्टम की एब्सेंस की बात होती है, ठीक बात है।
एब्सेंस होती है
तो आंसर कौन सा चला जाएगा? ऑप्शन नंबर फोर चला जाएगा जी।
जी, क्योंकि वाटर वेस्कुलर सिस्टम के थ्रू जो वाटर बाहर आ रहा है वही एक्चुअल में सेल से अमोनिया कलेक्ट करके ले आ रहा है,
हम्म हम्म बिल्कुल बिल्कुल, एलिमिनेशन ऑफ नाइट्रोजनस वेस्ट जो है बॉडी से उनको
इसलिए स्पेसिफिक स्ट्रक्चर डेवलप नहीं हुई इनमें, है ना, अलग से।
बिल्कुल ठीक बात है जी जी जी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा thirty one, select incorrect statement, sponges reproduce asexually by fragmentation and sexually by the formation of gamete, सही बात है।
सही है,
अपने से क्या पूछा है? इनकरेक्ट पूछा है भैया। Cnidocytes present only in on the tentacles, नहीं बॉडी पर भी प्रेजेंट होती हैं, बॉडी सरफेस पर भी पाई जाती
गलत हो गया। बॉडी सरफेस पे भी होती है, इवन कुछ क्लास के मेंबर में बॉडी के इंटीरियर में भी होती है, जैसे हाइड्रोजोआ में केवल बाहर की तरफ होती है, बॉडी सरफेस पे और टेंटिकल्स पे।
है, बिल्कुल ठीक कहा। हम्म हम्म ठीक है,
एंथोजोआ साइफोजोआ उसमें इंटीरियर में भी हो सकती है।
इंटीरियर में भी प्रेजेंट होती है। Radula is present on the buccal cavity of mollusc, सही बात है।
सही है, सही है।
और कैसा कहलाता है? फाइल लाइक रेस्पिंग ऑर्गन कहलाता है, मैकेनिकल डाइजेशन ऑफ फूड ये करवाता है। Sea urchin shows indirect development, बिल्कुल ये इनडायरेक्ट डेवलपमेंट दर्शाता है।
हम्म, तो सेकंड
तो आंसर कौन सा चला जाएगा? ऑप्शन नंबर टू चला जाता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा 32। जी sir.
What will happen if sponge is cut into pieces, है ना, कोई मेंबर है पोरीफेरा का और उसको काफी सारे टुकड़ों में तोड़ दिया जाए।
हम्म, हम्म। तो हाई पावर ऑफ रीजनरेशन की बात करें,
जी जी, इनमें हाई पावर ऑफ रीजनरेशन की प्रॉपर्टी होती है क्योंकि इनके पास एक टोटिपोटेंट सेल अनडिफरेंशिएट आर्कियोसाइट है ना, तो उन पीसेज में शर्त ये हो कि उन सब पीसेज में आर्कियोसाइट हो, तब वो सब इंडिविजुअल स्पॉन्ज में कन्वर्ट हो जाएंगे, है ना।
टोटीपोटेंट, बिल्कुल ठीक, आर्कियोसाइट्स, बिल्कुल ठीक बात है, बिल्कुल बिल्कुल।
तो यही इसमें होगा, स्पॉन्ज विल डाई नहीं, they will differentiate, most of them will form a new sponge body and some piece, some नहीं सभी डेवलप करेंगे, तो अपना मोर अप्रोप्रिएट जो वो थर्ड हो जाएगा।
तो थर्ड ऑप्शन चला जाता है।
Most of them will form a new sponge body,
बिल्कुल, इस क्वेश्चन में आपको यही याद रखना है कि यहाँ पर पाई जाने वाली टोटीपोटेंट सेल
archaeocyte
आर्कियोसाइट कहलाती है, ठीक है। और टोटीपोटेंट सेल का मतलब होता है जो आगे चलकर कंप्लीट ऑर्गेनिज्म का फॉर्मेशन करने की एबिलिटी रखती हो। जी 33 रहेगा। Choose incorrect statement, sponges are mostly asymmetrical animal, ठीक बात है, हाँ मोस्टली लिखा है, तो सम मेंबर्स जो हैं वो रेडियल सिमेट्री शो कर सकते हैं।
सही है, कुछ रेडियल हो सकते हैं इसलिए मोस्टली लिखा है इसमें,
Annelids, mollusc, arthropod, chordate are coelomate animal, ठीक बात है, क्योंकि ट्रू सिलोम जो है यूसिलोमेट एनिमल वो एनालिडा से ही चालू हुए हैं।
सही है,
In Ctenophora reproduction take place only by the sexual method, हाँ हाँ बिल्कुल
नहीं टीनो, हाँ सही है, सही है, सही है। एसेक्सुअल इनमें एब्सेंट होता है,
एसेक्सुअल एब्सेंट होता है इसमें। Animal belong to Platyhelminthes are mostly ecto नहीं भैया, क्या होना चाहिए, हाँ मोस्टली एंडो पैरासाइट जो है वो बात होती है, ठीक है।
हाँ प्लेटी के तो एंडो है। जी
तो आंसर अपना कौन सा चला जाएगा, इनकरेक्ट ही पूछा है अपने से, तो ऑप्शन नंबर 4 चला जाएगा।
जी जी।
जी sir next question,
hermaphrodite animal के रिगार्डिंग पूछ रहा है कौन सा जो वो द्विलिंगी है ना, तो ये पोरीफेरा का मेंबर है, बाइसेक्सुअल है ये, है ना।
बिल्कुल बाइसेक्सुअल है,
और इसके अलावा फेसियोला हेपेटिका ये भी बाइसेक्सुअल है।
ये भी बाइसेक्सुअल है,
एनकाइलोस्टोमा एस्केलवेंथीज है, यूनिसेक्सुअल है और सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म होता है, मेल छोटा फीमेल बड़ी होती है
बिल्कुल, ये सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म पाया जाता है, बिल्कुल, इसको हुक वॉर्म के नाम से भी जाना जाता है।
जी। तो वो दोनों जो हैं,
ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, इसका मतलब आंसर कौन सा चला जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर्थ अपना आंसर चला जाएगा। इस हर्माफ्रोडाइट के रेस्पेक्ट में आप याद रख लेना, किसकी बात कर रहे हैं सर, यूनिसेक्सुअल,
हाँ हर्मेफ्रोडाइट क्या
यूनिसेक्सुअल नहीं, ये बाइसेक्सुअल हो जाएगा, ठीक है।
बाइसेक्सुअल, बाइसेक्सुअल, बाइसेक्सुअल
तो इसको अपन क्या बोल देंगे, बाइसेक्सुअल, बाइसेक्सुअल एनिमल, ठीक है। नेक्स्ट रहेगा 35, true coelom appear first in the course of evolution. अभी अभी अपने बात हुई थी एनालिडा में आ जाएगा, तो आंसर सिंपल सा कौन सा चला जाएगा भैया, ये वाला चला जाता।
एनालिडा है ना,
अगर यही पूछ लेता कि किसमें जो है वो ट्रू सिलोम के अंडर एंटेरोसिलोमेट एनिमल, तो एंटेरोसिलोमेट कौन सा चला जाता है इसमें, इकाइनोडर्म्स चला जाता, ठीक है। जबकि एनालिडा हो गए, ये कैसे साइजोसिलोमेट हैं, एस्केहेल्मिन्थ्स जो है वो कौन से कहलाते हैं भैया, स्यूडोसिलोमेट कहलाते हैं।
ये सही है,
पोरीफेरेंस कैसे हैं, सिलोम की बात करते ही नहीं।
इसमें सिमेट्री सिलोम की बात करेंगे नहीं।
हम्म, बिल्कुल ठीक कहा, तो आंसर अपना सेकंड चला गया। जी कितने?
इकाइनोडर्मेट्स आर नेम्ड सो कि इकाइनोडर्मेट्स को ऐसा नाम क्यों दिया गया है? क्योंकि स्पाइनी बॉडीड एनिमल होते हैं, इनकी बॉडी पर काफी सारे स्पाइन होते हैं, क्योंकि जो इनकी एपिडर्मिस है इसके नीचे की तरफ से कैलकेरियस ऑसिकल्स ऊपर की तरफ मूव करती हैं, जो मेसोडर्मल इनका एंडोस्केलेटन है, और इसी वजह से इनकी बॉडी जो है वो स्पाइनी नजर आती है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो इकाइनो का मतलब हो गया स्पाइनी और डर्म का मतलब हो गया यहाँ पर बॉडी से, ठीक है।
जी।
तो बॉडी पर क्या पाए जाते हैं, बहुत सारे स्पाइन्स प्रेजेंट होते हैं, इसलिए इनको क्या कहा जाता है, इकाइनोडर्मेट कहा जाता है, ठीक है बच्चों। तो आज का लेक्चर जो है अपना यहीं तक ही रहेगा। Yatindra Sir 36 क्वेश्चन ही थे आज के लेक्चर में, हाँ आज 36 क्वेश्चन है।
अच्छा, इतने थे क्या?
तो बच्चों अगले लेक्चर में अपन मिलते हैं, अगली सीरीज में अपन मिलते हैं स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल्स, ठीक है।
और उसके लिए आप रिवाइज करके आओगे टिश्यू।
हाँ, उसके लिए आप जो है एनसीईआरटी का जो चैप्टर नंबर 7 है वो एनसीईआरटी बेसिस पर ही पढ़ना है। हम बिल्कुल अप्रोच नहीं करेंगे कि आपको इधर उधर का बहुत सारा मैटर पढ़ना होता है, बहुत सारी गाइड्स पढ़नी होती है, ऐसा कुछ भी नहीं है भैया।
हम्म।
हम भी अगर नोट्स आपको लिखाते हैं तो वो केवल इसलिए लिखाते हैं कि आपको एनसीईआरटी की वो 10 लाइनें समझ में आ जाएं, और एक बार समझ में आ गई तो बार बार रिविजन उन्हीं का ही करना है, ठीक है।
हम्म।
तो आज के लिए धन्यवाद Yatindra sir, okay thank you.